दोस्तों आज की कमाल की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं दो एलईडी bulb को सीरीज में कैसे जोड़ा जाएगा। अगर आपको दो एलईडी bulb को सीरीज में जोड़ने नहीं आ रहा है तो आप हमारे इस वीडियो में बने रहें, मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से सिखाऊंगा। अगर एलईडी bulb से आप जोड़ते हो तो इन दोनों bulb को एक ही switch के द्वारा ऑपरेट कर सकते हो, एक ही साथ ऑन और ऑफ कर सकते हो। तो आइए बिना देरी करते शुरू करते हैं आज की वीडियो। इसके लिए हमारे पास दो bulb holder होने चाहिए और वायर होनी चाहिए। वायर होने के लिए ये पावर सप्लाई की वायर है हमारे पास ये। और पहले मैं आपको बेसिक कनेक्शन बता देता हूँ, बेसिक कनेक्शन कैसे करते हैं। ये हमारे पास, इसको थोड़ा साइड में रखूँगा। ये bulb holder हैं और ये bulb holder के दो पॉइंट ये हैं और दो पॉइंट ये हैं। ये हमारे पास पावर सप्लाई की वायर है और ये एक कनेक्शन के लिए वायर है। ये कनेक्शन, कनेक्शन वायर का एक पॉइंट इधर रखेंगे और पावर सप्लाई का इससे ऐसे आपको जोड़ेंगे। इसके दोनों पॉइंट को bulb holder में लगा देंगे और इसके दोनों पॉइंट को यहाँ से bulb holder से जोड़ देंगे। तो दोस्तों हमारा सीरीज में कनेक्शन हो जाएगा। तो आइए जोड़ लेते हैं कैसे। तो इसके लिए दोनों वायर को इस bulb holder से निकालेंगे, इधर आएगा। फिर हम लोग क्या करेंगे, इस पॉइंट में थोड़ा पेचकस से अच्छे से टाइट कर लेंगे। अच्छे से टाइट कर लेंगे जिससे निकले नहीं वायर। और ये देखिए दो वायर, एक तो ये पावर सप्लाई से आ रही है, एक हमारे ये अभी फ्री है, ये वायर फ्री है ब्लू वाली। तो इसको यहाँ पे हम लोग जोड़ेंगे, इसको यहाँ से हम लोग टाइट कर देंगे। अब हम लोग यहाँ क्या करेंगे, अब ये पावर सप्लाई की वायर है और ये फ्री वायर है, तो इसको भी हम लोग इससे कनेक्ट कर देंगे। तो इस होल्डर की कैप के ऊपर पहले डालेंगे इसको, फिर इधर से निकालेंगे। तो इसको हम लोग इसमें भी पेचकस के माध्यम से टाइट कर लेंगे, इसको भी हम लोग पेचकस के माध्यम से टाइट कर लेंगे, ठीक है।
टाइट कर लिया। अब हमारे पास सीरीज में इन दोनों बल्बों का कनेक्शन हो चुका है। अब हम इसमें यहाँ से पावर देंगे। पावर के लिए मेरे पास ये पावर बोल्ट है ही है ऑलरेडी, तो ये मैंने लगाया। अब यहाँ पे यहाँ पे एलईडी bulb लगाऊंगा मैं और देखता हूँ क्या कनेक्शन सही हुआ। कनेक्शन अगर सही होगा तो ये दोनों एलईडी बहुत अच्छी प्रकार से जलेंगी। देखते हैं, ये एलईडी जल नहीं रही हैं, तो इसका मतलब है कुछ गड़बड़ है क्या भाई? हैं? इसका मतलब कुछ गड़बड़ है क्या? तो इसका मतलब ओफो, यहाँ से कैप में इसके टेप लगा हुआ, अरे निकालो निकालो निकालो, यहाँ भी तो नहीं लगा टेप, हाँ इसमें नहीं लगा है, तो इसीलिए कनेक्शन जल नहीं रहा था। अब इसको देखते हैं, अगर कनेक्शन सही होगा तो पक्का जलेगा। अरे वाह, तो इसका मतलब दोस्तों आप लोग भी अगर दो bulb को सीरीज में जोड़ना चाहते हो, मतलब कि दोनों एलईडी bulb को एक ही switch के द्वारा ऑपरेट करना चाहते हो, तो आप भी ऐसे कनेक्शन कर सकते हो। अगर वीडियो दोस्तों अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगली वीडियो में पुनः मिलते हैं अच्छे से टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।